नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with Alok online institute से। मैं गौरव रंजन, आपका भूगोल ज्योग्राफी एक्सपर्ट, स्वागत करता हूँ। खंड शिक्षा अधिकारी, जो कि एक बड़ी महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षा है, जिसका तेरह वर्षों के बाद पुनः एक बार वैकेंसी आई हुई है। इसी का सिलेबस पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे और मैंने थोड़ा सा कल आपको समझाया था कि खंड शिक्षा अधिकारी का सिलेबस क्या है, पाठ्यक्रम क्या है और इस परीक्षा को कैसे क्वालिफाई करना है, ठीक ना। जीएस पर आपको कमांड अपनी सबसे अधिक बनाना है, उसके बाद मैथ रीजनिंग का छोटा सा पोर्शन है उसको भी कंप्लीट करना है, लेकिन कंप्लीट जरूर करना है, नंबर वहां से मिल जाएंगे आपको, ठीक ना। जो हमारे संस्थान में बच्चे पढ़े हुए हैं, मैं देख रहा था जब मेरा वीडियो आया था टीईटी, जिसकी अभी परीक्षा होने वाली थी बाईस दिसंबर को, लेकिन किसी कारणवश से परीक्षा टाल दी गई, तो उसमें जितने भी हमारे यहाँ बच्चों ने एडमिशन लिया था उनका कोर्स पूर्ण रूप से समाप्त करा दिया गया था। रही आपकी मैराथन की बात, तो मैराथन आपको चार मैराथन मिल चुकी थी, मेरी पर्यावरण की, संदीप सर की, संतोष सर की और हिंदी की चार मैराथन क्लास आपको मिल चुकी थी। उसके बाद जैसी आपकी परीक्षा की तिथि घोषित हो जाती है कि कब आपका एग्जाम होना है, हम पुनः आएंगे आपके पास और पुनः आपकी मैराथन स्टार्ट कर देंगे। जो भी आपका बचा हुआ है, भूगोल है, आपकी इंग्लिश है, आपकी जो भी टॉपिक आपके बचे हुए हैं जिनकी मैराथन संस्कृत है, जो भी मैराथन आपकी बची हुई है उनको हम प्रारंभ करेंगे और प्रारंभ तब करेंगे जब आपकी परीक्षा की तिथि आ जाए। तो परीक्षा की तिथि आ जाती है, वैसे ही हम आपको लिए फिर से मैराथन क्लास और जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर वाली श्रृंखला चल रही थी जिसमें हम महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको करा रहे थे, वो हम फिर से पुनः प्रारंभ करेंगे। केवल इंतजार तब तक का है जब तक कि आपकी तिथि निर्धारित नहीं हो जाती कब एग्जाम होना है। अफवाहें हैं, कोई कह रहा है उन्नीस जनवरी को होनी है, कोई कह रहा है आठ जनवरी को होनी है, कोई कह रहा है लास्ट जनवरी में होगी, तो कोई कह रहा है कि परीक्षा आपकी कब हो जाएगी, फरवरी में हो जाएगी। तो जैसे ही डेट आ जाएगी हम अपना कार्यक्रम प्रारंभ कर देंगे। आइएगा, भारत का परिचय हम लोग पढ़ रहे थे खंड शिक्षा अधिकारी के सिलेबस में, उसी भारत के परिचय को हम लोग आगे लेकर चलते हैं। कल की क्लास में जिन लोगों ने नहीं देखी है, अनुरोध है उनसे वो क्लास देख लीजिएगा और उसके बाद ये क्लास आपको पूर्ण रूप से समझ में आएगी। कल केवल मैंने आपसे इतनी बात की थी कि भारत की स्थिति क्या है, भारत की स्थिति क्या है, भारत ग्लोब में कहां पर है और भारत की स्थिति महाद्वीप में कहां पर है, इस बात पर चर्चा हो चुकी थी। इसी के आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको बताया था कि अक्षांश रेखाओं के आधार पर, अक्षांश रेखा के आधार पर हमारा भारत देश उत्तरी गोलार्ध में है, उत्तरी गोलार्ध में। और देशांतर रेखा के आधार पर हमारा भारत देश कहां पर है, हमारा भारत देश पूर्वी गोलार्ध में है। और मैंने बता दिया था कि कैसे हम पूरब में हैं और कैसे हम उत्तर में हैं। अगला इसी में बढ़ते हैं और इसी में एक शब्द आता है, एक कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया क्वेश्चन है, भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है और भारत का देशांतरी विस्तार कितना है। तो भारत के अक्षांशीय और देशांतर विस्तार को देख लेते हैं हम। तो एक शब्द आया है अक्षांशीय विस्तार, तो अक्षांश रेखा पूछ रहा है कहां से कहां तक है।
अब विस्तार का अर्थ क्या है? तो विस्तार का अर्थ है फैलाव। तो हम फैलाव को देखेंगे कि भारत का फैलाव कितना है, कहां से लेकर कहां तक है। तो ये हमारे सामने भारत का मानचित्र है, ये न्यू इंडिया है जिसमें यहाँ पर लद्दाख और कश्मीर है। तो अगर हम भारत की बात करते हैं तो सबसे निचले पायदान से यहां से एक रेखा गुजरती है, ये भारत की अक्षांश रेखा है, और एक रेखा भारत के सबसे उत्तरी भाग से गुजरती है। अगर हम इस वाले भाग की बात करते हैं तो ये भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम भाग है जिसका नाम है कन्याकुमारी। और सबसे उत्तरी वाले भाग की बात करते हैं जो कि अब लद्दाख में पहुंच चुका है, इंदिरा कॉल। कौन सा है? इंदिरा कॉल। चीजें बदल रही हैं, यहीं से एग्जामिनर आपके प्रश्न पूछेगा। तो अगर हम अक्षांश की बात करते हैं तो भारत का अक्षांश यहाँ प्रारंभ होता है आठ डिग्री चार मिनट। चूंकि हम उत्तरी गोलार्ध में हैं इसलिए हमने यहाँ पर एन लगा दिया, और यहां पर हो जाता है सैंतीस डिग्री छह मिनट एन। तो भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ तक है। आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ तक है भारत का अक्षांशीय विस्तार, ठीक ना। तो ये भारत का अक्षांश हो जाता है। आठ के बाद कहीं ना कहीं पर नौ होगा, दस होगा। एक रेखा है जो भारत के बिल्कुल बीचों बीच से होकर गुजरती है, और जो ये रेखा है इस रेखा का नाम क्या है? तो इस रेखा का नाम है आपकी मकर रेखा। सॉरी, इस रेखा का नाम क्या है? तो इस रेखा का नाम है आपकी कर्क रेखा। और कर्क रेखा जो है आपकी कर्क रेखा, इस कर्क रेखा का मान कितना है? तो इस कर्क रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री है। कर्क रेखा का मान कितना है? तो इस कर्क रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है। ये बात हम आपसे कल कर चुके थे। जिस प्रकार भारत का अक्षांशीय विस्तार है उसी प्रकार से भारत का देशांतरीय विस्तार भी होता है। अगर हम बात करें कि भारत का देशांतरीय विस्तार कहां से कहां तक है, तो एक रेखा है जो भारत के सबसे पश्चिमी छोर से होकर गुजरती है और एक रेखा है जो भारत के सबसे पूर्वी छोर से होकर गुजरती है। हम यहाँ पर आपको एक मेंस का क्वेश्चन भी कराएंगे, एक मेंस का हम आपको क्वेश्चन भी कराएंगे। एक क्वेश्चन बात बहुत अच्छा होगा, ठीक ना। तो आप अक्षांश रेखाओं को समझिए अच्छे से, फिर हम एक आपके लिए एक क्वेश्चन देंगे और इस क्वेश्चन को आपको लिखना है, और जब पेड बैच चलने लगेगा तो उसमें हम बताएंगे आपको कि कैसे इसको ड्रॉ करना था, ठीक ना। अगर भारत का हम देशांतर देखें तो भारत का देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट से प्रारंभ होता है और 97 डिग्री 25 मिनट तक जाता है। तो ये अड़सठ डिग्री सात मिनट ईस्ट से प्रारंभ होता है और संतानवे डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक जाता है। संतानवे डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक जाता है। ये भारत का क्या है? तो ये भारत का देशांतरीय विस्तार है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है भारत के अक्षांश देशांतरीय विस्तार बताएं, तो बता दीजिएगा।
चलिएगा, अक्षांश और देशांतर विस्तार। मैं अगर आपसे कहूं कि जो ग्लोब है हमारा, इस ग्लोब पर जो पृथ्वी है, पृथ्वी यानी ग्लोब, यहाँ पर जो रेखा है जीरो डिग्री अक्षांश यानी विषुवत रेखा, तो जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाएंगे यानी उत्तरी ध्रुव की ओर जाएंगे, और जैसे हम नीचे आएंगे यानी 90 डिग्री एस की ओर यानी दक्षिणी ध्रुव की ओर। तो जैसे जैसे उत्तर ध्रुव से आप दक्षिणी ध्रुव की ओर जाएंगे तो तापमान में हमेशा कमी आती है, क्योंकि सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, और जैसे जैसे आप यहां पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ेंगी और जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे, डिग्री बढ़ती जाएगी आपकी, 90 डिग्री की ओर बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे सूर्य की किरणें तिरछी होती जाएंगी, उनके बीच में बनने वाला कोण बढ़ता जाएगा और प्रकाश की प्राप्ति कम होने लगेगी, ठीक ना। तो प्रकाश की प्राप्ति क्या होने लगेगी, कम। अगर पूछा जाए कि पूरी पृथ्वी पर सबसे अधिक तापमान कहां पर होगा, तो विषुवत रेखा पर सर्वाधिक तापमान तापमान होता है। एक बार वर्ष में एक बार सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध में जाती हैं कर्क रेखा तक, और एक बार सूर्य की किरणें दक्षिणी ध्रुव में जाती हैं मकर रेखा तक। इस प्रक्रिया को उत्तरायण और दक्षिणायन की प्रक्रिया कहा जाता है। वर्तमान में अगर हम आज की बात करें, आज जिस समय मैं आपको ये वीडियो शूट कर रहा हूं, इस आज तारीख है 28 दिसंबर। दिसंबर में सूर्य की किरणें विषुवत रेखा से नीचे यानी मकर रेखा पर होती, यानी दक्षिणी ध्रुव में होती हैं या दक्षिणी गोलार्ध पर होती हैं। तो दक्षिणी गोलार्ध में होने के कारण दक्षिणी गोलार्ध में सर्दी हो जाएगी और इसके विपरीत, सॉरी, दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी हो जाएगी और इसके विपरीत उत्तरी गोलार्ध में क्या हो जाएगी, उत्तरी गोलार्ध में गर्मी हो जाएगी। तो जहां पर सूर्य की किरणें पड़ेंगी वहां पर गर्मी, और जहां पर सूर्य की किरणें नहीं पड़ेंगी वहां पर सर्दी। एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक जगह सर्दी तो दूसरी जगह गर्मी। एक सिक्के के फिर से दो पहलू हैं, एक अगर नॉर्थ है तो दूसरा साउथ है। अगर साउथ में सूर्य की किरण है तो साउथ में गर्मी और उत्तर में सर्दी, और अगर उत्तर में सूर्य की किरण है तो उत्तर में गर्मी और दक्षिण में सर्दी। चलिए, अगर मान लीजिएगा आपसे मैं पूछूं कि क्यों हम अक्षांश रेखाएं पढ़ते हैं, अक्षांश रेखाओं का अध्ययन हम क्यों करते हैं, ये हम प्री का मेंस पढ़ा रहे हैं आपको, ये प्री का मेंस का सिलेबस पढ़ा रहे हैं, ये पूछा जाएगा आपसे। अगर हम आपसे कहें कि हम अक्षांश रेखाएं क्यों पढ़ते हैं, समझिएगा, बड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट बताएंगे आपको। अगर हम कहें आपसे अक्षांश रेखाएं हम क्यों पढ़ते हैं, तो अक्षांश रेखाओं के द्वारा हमेशा याद रखिएगा, अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम तापमान को ज्ञात करते हैं। अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम किसको ज्ञात करते हैं? अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम तापमान को ज्ञात करते हैं। किसको? तापमान, ठीक ना। कैसे ज्ञात करते हैं अभी समझाते हैं। यहां पर एक रेखा है जीरो डिग्री अक्षांश यानी विषुवत रेखा, जीरो डिग्री अक्षांश यानी विषुवत रेखा, और यहां पर तापमान सबसे अधिक होता है। जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे तापमान घटता जाएगा। ये 90 डिग्री नॉर्थ है, उत्तरी ध्रुव, और ये 90 डिग्री एस है यानी दक्षिण ध्रुव। तो जीरो डिग्री से या तो आप ऊपर की ओर जाइए उत्तरी ध्रुव की ओर, या जीरो डिग्री से नीचे की ओर जाइएगा दक्षिणी ध्रुव की ओर, तापमान में हमेशा क्या आती है? तापमान में हमेशा कमी आती है, ठीक ना, तापमान में हमेशा कमी आती है। यहां से मैंने आप लोगों के लिए एक फॉर्मूला जनरेट किया है और फॉर्मूला है अक्षांश रेखा का मान। अक्षांश रेखा का मान, इसका विपरीत संबंध होता है एक बटे तापमान से। अक्षांश रेखा का मान का विपरीत संबंध होता है एक बटे तापमान से, ठीक ना। अक्षांश रेखा का मान विपरीत है एक बटे तापमान के। सीधी सी बात यह है, यदि अक्षांश रेखा का मान बढ़ेगा तो तापमान घटेगा और यदि अक्षांश रेखा का मान घटेगा तो तापमान बढ़ेगा। बस इतनी सी बात है। यदि अक्षांश रेखा का मान बढ़ेगा तो तापमान घटेगा और यदि अक्षांश रेखा का मान घटेगा तो तापमान बढ़ेगा। मैथमेटिक्स में इतना तो जानते ही होंगे कि कौन सी संख्या बड़ी होती है और कौन सी संख्या छोटी होती है। अगर मैं कहूं कि ए स्थान है और ए स्थान की जो रेखा है वो जीरो डिग्री है और बी स्थान है, इस बी स्थान की जो रेखा है वो 90 डिग्री है। बताइएगा, इस फॉर्मूला के यूज करके बताइएगा कहां पर तापमान अधिक और कहां पर तापमान कम होगा, कहां पर तापमान अधिक और कहां पर तापमान कम होगा। तो देख लीजिएगा दोनों में अगर हम देखें किसका मान अधिक, 90 डिग्री का मान अधिक है, जीरो का मान कम है, भाई 90 बड़ा होता है। तो यदि अक्षांश रेखा का मान अधिक है तो तापमान कम होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर तापमान कम हो जाएगा। और यदि जीरो डिग्री का मान कम है तो कम मान होने के कारण यहाँ का टेम्परेचर क्या होगा, यहाँ का टेम्परेचर अधिक होगा। इतना देर से मैं यही तो आपको समझा रहा हूं कि जीरो डिग्री पर तापमान अधिक और 90 डिग्री, चाहे 90 डिग्री एन हो या 90 डिग्री साउथ हो, यहाँ पर टेम्परेचर क्या पाया जाएगा, यहाँ पर टेम्परेचर कम पाया जाएगा, ठीक है ना। तो अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम किसी भी स्थान का टेम्परेचर ज्ञात कर लेते हैं। चलेगा, इसी में दूसरा समझाता हूं आपको। कह रहा है एक प्लेस है ए प्लेस, और ए प्लेस की अक्षांश रेखा का मान है आठ डिग्री। कितना मान है, आठ डिग्री। और बी प्लेस है और बी प्लेस की अक्षांश रेखा का मान है सैंतीस डिग्री। आठ डिग्री और सैंतीस डिग्री। आपसे पूछ रहा है बताइएगा कहां पर तापमान अधिक और कहां पर तापमान कम, ठीक ना। तो देखिएगा आठ और सैंतीस में से अगर हम बात करें तो आठ डिग्री और सैंतीस डिग्री में से सैंतीस का मान अधिक है, तो यदि अक्षांश रेखा का मान इसकी अपेक्षा अधिक है तो यहाँ का टेम्परेचर कम होगा। अब जब यहाँ का टेम्परेचर अधिक होगा, कम होगा, तो सीधी सी बात है इन दोनों में इसका मान छोटा है, तो अपेक्षाकृत इसकी यहाँ पर टेम्परेचर क्या होगा, यहाँ पर टेम्परेचर अधिक होगा। आठ डिग्री अक्षांश रेखा कहाँ से होकर गुजरती है, गुजर रही है आठ डिग्री अक्षांश रेखा तमिलनाडु, ठीक ना। और सैंतीस डिग्री रेखा कहाँ से गुजर रही है, जम्मू कश्मीर या लद्दाख, लद्दाख से होकर गुजर रही है। तो तमिलनाडु में तापमान कम, सॉरी तमिलनाडु में तापमान अधिक रहेगा और लद्दाख या जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में तापमान क्या रहेगा, तापमान कम रहेगा।
ये कहीं पर तापमान अधिक है, कहीं पर तापमान कम है। हम आपको जलवायु पढ़ाएंगे, वहां पर क्वेश्चन पूछा जाता है भारतीय जलवायु पर अक्षांश रेखाओं के, अक्षांश रेखाओं से पड़ने वाले प्रभाव को स्पष्ट कीजिएगा, ठीक ना, यही होगा। अब देखिएगा, एक पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था, रिटन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ऑप्शनल में कि जम्मू कश्मीर जब राज्य था, जम्मू कश्मीर राज्य बोला हम, जम्मू कश्मीर राज्य में बढ़ती हुई बेरोजगारी के कारणों को स्पष्ट कीजिएगा। वहां पर लोग पत्थरबाज होते जा रहे हैं। अभी आप देख रहे थे छह सात महीने पहले पत्थरबाज बहुत ज्यादा हुआ करते थे, हमारी सेना पर पत्थर फेंका करते थे, हमारी सेना पर पत्थर फेंका करते थे। तो ये पत्थरबाज कैसे उत्पन्न हुए, वहां की भौगोलिक दशाएं हमें बतानी होंगी। हम बताएंगे कि हम केवल भौगोलिक पहलू पर चर्चा कर रहे हैं अभी। हम बताएंगे कि जम्मू कश्मीर क्षेत्र में कई अक्षांश रेखा का मान अधिक होने के कारण वहां पर टेम्परेचर कम होता है। और ये बताइएगा जहां पर तापमान कम होगा वहां पर पानी ठंडा पाया जाएगा या गर्म, तो पानी ठंडा पाया जाएगा। और यदि वहां पर जल ठंडा पाया जा रहा है तो क्या ठंडे जल का वाष्पीकरण होगा? ठंडे जल का वाष्पीकरण नहीं होगा तो क्या बादलों का निर्माण होगा? और जब बादलों का निर्माण नहीं होगा तो क्या वर्षा होगी? वर्षा नहीं होगी तो क्या उपज होगी? कभी भी आप सुनिए कि जम्मू कश्मीर में चावल या गेहूं या ज्वार बाजरा कोई भी फसल की एक्स वाई जेड कोई भी फसल हो उसका उत्पादन अधिक हो रहा हो, केवल केसर और सेब को छोड़ के वहां पर कुछ नहीं होता है। केसर भी करेबा नाम की एक मृदा होती है उसमें पाया जाता है और फल वहां पर अधिक होते हैं। तो जम्मू कश्मीर में चावल है, गेहूं है, जो भी हमारी खाद्यान्न फसलें हैं उनका कम होने का कारण क्या है? तो उनके कम होने का कारण है वहां पर वर्षा का ना होना। और वर्षा क्यों नहीं हो पाती है? क्योंकि उच्च अक्षांश में है और उच्च अक्षांश में होने के कारण हमेशा तापमान कम रहता है और हमेशा तापमान कम रहने के कारण वर्षा नहीं हो पाती है। ये हम भौगोलिक कारकों में शामिल कर लेंगे, ठीक ना। अब बताइएगा कि अगर मैं कहूं कि जहां पर वर्षा अधिक होगी, आपको ऐसे ही बढ़ाना है। जम्मू कश्मीर राज्य या जो भी ठंडे प्रदेश हैं, जैसे जैसे आप भारत देश में ऊपर बढ़ते जाएंगे, यहाँ से और ऊपर जाएंगे चीन, चीन के ऊपर मंगोलिया, मंगोलिया के ऊपर रूस है। जैसे जैसे हम उच्च अक्षांशों में बढ़ते जाएंगे वहां का जनसंख्या घनत्व तो कम होता जाता है। क्यों? हिमालयी क्षेत्रों में या हिमाच्छादित क्षेत्रों में जहाँ पे बर्फ पाई जा रही है, जहाँ पे ठंडी अधिक रहती है, वहां पर हम मैथ्स पढ़ा रहे हैं अभी आपको, ठीक ना, समझा रहे हैं कि किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, ठीक ना। आपसे पूछेगा, जैसे अगर आपने कभी भी रूस को देखा हो, रूस, तो रूस के पूर्वी भाग में देखिएगा, पूरा का पूरा पूर्वी भाग में इसका सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व तो कम पाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में जनसंख्या घनत्व तो कम पाया जाता है। क्यों? अरुणाचल प्रदेश से रहा उच्च अक्षांश में है, उच्च अक्षांश में होने के कारण वर्षा नहीं होती है। वर्षा क्यों नहीं होती? क्योंकि तापमान कम होता है। जब वर्षा नहीं होगी, समझिएगा, जब वर्षा नहीं होगी तो क्या फसलों का उत्पादन होगा? जब फसलों का उत्पादन नहीं होगा तो क्या उद्योग का विकास होगा? उद्योग का जब विकास नहीं होगा तो क्या यहाँ के लोग बागों को रोजगार मिलेगा? जब यहाँ के लोग बागों को रोजगार नहीं मिलेगा तो यहाँ के लोग बाग एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या कर जाते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर पलायन कर जाते हैं। आज हमारे देश में देखिएगा सी ए ए और C A B citizen amendment bill का नागरिकता संशोधन बिल जो पारित किया गया, उस पर कई प्रकार के दंगे फसाद हो रहे हैं। सरकारी बिल क्यों लाई, सरकारी बिल क्यों लाई, इसको आप भली भांति जानते हैं। अगर आप देखें तो हमारे देश में क्या हो रहा है, हमारे देश में अन्य स्थानों से लोग आके रहने लगे, अन्य स्थानों से लोग रह के आने लगे। सरकार ये कहती है, सरकार कहती है कि अन्य स्थानों से लोग आके रहने लगे, तो भाई कहीं से भी कोई व्यक्ति अपना घर छोड़ के दूसरे स्थान पर क्यों पलायन करेगा, क्यों पलायन करेगा? क्योंकि उसको रोजगार नहीं मिल रहा है। जब रोजगार नहीं मिलेगा तो एक स्थान से कहाँ चला जाएगा, एक स्थान से दूसरे स्थान चला जाएगा, और एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाने की प्रक्रिया को पलायन कहते हैं। क्या कहते हैं? पलायन। बुंदेलखंड एक उत्तर प्रदेश में एक क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग में पाया जाता है बुंदेलखंड का क्षेत्र। सूखा प्रभावित क्षेत्र है। सूखा प्रभावित क्षेत्र होने के कारण अधिकांश लोग वहां से पलायन कर गए। पलायन क्यों कर गए? क्योंकि ये वर्षा न होने के कारण सूखता जा रहा है और अधिक सूखा होने के कारण फसलों का उत्पादन नहीं हो रहा है, लोग बागों को रोजगार नहीं मिल पा रहा, भरण पोषण नहीं हो पा रहा है, बच्चों के पास अशिक्षा है, बेरोजगार है, तो रोजी रोटी के लिए एक स्थान से कहाँ चले गए, दूसरे स्थान। तो इस प्रकार से कई सारे कारणों को हम स्पष्ट कर सकते हैं। भौगोलिक कारण देगा तो हम भौगोलिक वाले कारणों को स्पष्ट कर देंगे, ठीक ना, चलेगा। ये तो अच्छा अंश हो गया हमारा, ठीक ना। तो अगर मान लीजिएगा ये मैंने मेंस का भी आपको समझाया थोड़ा सा टॉपिक, जहां मेंस पढ़ेंगे पहले हम लोगों को फोकस प्री एग्जाम पे करनी है। जब पहले भाई प्री होगा तभी तो मेंस करेंगे ना, तो पहले हम लोग प्री पर फोकस करेंगे, उसके बाद हम लोग मेंस पर फोकस करेंगे। बस विश्वास बनाए रखिएगा हम लोगों के ऊपर। और जानते ही हैं आप कि हम लोगों ने जो कहा है वो एक एक बात हमने पूरी की है। कोई भी बैच हो हमारे यहाँ, lower PCS, lower crash course, ठीक ना, एनटीपीसी जितने भी बैच चलाए गए हैं, यूपीटीटी पिछले बार का यूपीटीटी, सुपर टेट, आप सभी जानते हैं, जो हमारे बच्चे हैं वो फीडबैक दे सकते हैं कि हम लोगों ने कितनी मेहनत की आपके साथ और कितने, किस प्रकार से आपको अपनी मंजिल तक ले गए, ठीक ना। उसी विश्वास को कायम रखते हुए आइएगा, स्वागत है आप लोगों का। और फिर से एक नई यात्रा स्टार्ट करते अध्यापकों के अधिकारी बनाते हैं आपको, अध्यापक का अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी बनाते हैं, ठीक ना, चलेगा। आइए, इसी प्रकार पूछा जाता है भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है, तो भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट तक है, ठीक ना। यहां से बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, कर्क रेखा, और कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। और इन आठ राज्यों को याद रखने की एक ट्रिक है, और ये प्रयागराज की सबसे फेमस ट्रिक है। ट्रिक है मित्र पर गमछा झार, ट्रिक है मित्र पर गमछा झार। मित्र से मिजोरम, मी से मिजोरम हो गया, त्रा से त्रिपुरा हो गया, मिजोरम, मिजोरम के बाद हो गया त्रिपुरा, मित्र पर, पा से पश्चिम बंगाल हो गया आपका, मित्र पर, रा से राजस्थान हो गया, मित्र पर, गा से गुजरात हो गया, मा से मध्य प्रदेश हो गया, मा से मध्य प्रदेश हो गया, गमछा, छा से छत्तीसगढ़ हो गया, छत्तीसगढ़, और झार, तो झार से क्या हो गया, झार से आपका झारखंड हो गया, झार से क्या हो गया, तो झा सॉरी तो झार से क्या हो गया, झार से आपका झारखंड हो गया। तो मित्र पर गमछा झार, यह एक ऐसी ट्रिक है जिसके माध्यम से आप भारत के किन किन राज्यों से रेखा गुजरती है, कर्क रेखा, उसको याद रख सकते हैं। अब ये तो हर कोई जानता है, उसने एक नया क्वेश्चन बनाया कि कर्क रेखा की लंबाई भारत के किस राज्य में सर्वाधिक है। कर्क रेखा की लंबाई भारत के किस राज्य में सर्वाधिक है, तो कर्क रेखा की लंबाई अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश राज्य में सबसे अधिक है। मध्य प्रदेश राज्य में कर्क रेखा की लंबाई जो है वो सबसे अधिक है। कहां पर? मध्य प्रदेश में। और राजस्थान में, राजस्थान में कर्क रेखा की लंबाई जो है वो सबसे कम है, राजस्थान में सबसे कम और मध्य प्रदेश में सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन कर्क रेखा पर, एक राजधानी शहर है और जो राजधानी शहर है उस राजधानी शहर का नाम क्या है? तो एक राजधानी शहर है, इस राजधानी शहर का नाम है आपके रांची। झारखंड की राजधानी रांची पूर्ण रूप से कर्क रेखा पर स्थित है। कर्क रेखा पर स्थित शहर पूछा जाएगा या किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा के सर्वाधिक समीप या कर्क रेखा पर स्थित है, तो आपको याद रखना है कौन सा राज्य, आपको याद रखना है झारखंड, और राजधानी याद रखनी है, राजधानी का नाम रांची। साथ ही साथ गांधीनगर और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल भी कर्क रेखा के सर्वाधिक समीप स्थित राजधानियां हैं। तो ये तीन ही सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। अगर रांची है तो पहले नंबर पर हम रांची को वरीयता देंगे, उसके बाद गांधीनगर को, और उसके बाद हम वरीयता देंगे भोपाल को, ठीक ना। चलिए, एक कर्क रेखा है, कर्क रेखा को अगर हम देखें तो एक कर्क रेखा क्षैतिज रूप से, कर्क रेखा क्षैतिज रूप से भारत को दो भागों में बांट देती है, उत्तर भारत और दक्षिण भारत, ठीक ना। उसी प्रकार जो भारत की देशांतर रेखाएं हैं अड़सठ डिग्री सात मिनट और 97 डिग्री 25 मिनट, इनके बीचों बीच की एक रेखा है जो इलाहाबाद के समीप नैनी मिर्जापुर के क्षेत्र से होकर गुजरती है।
यह भारत की मानक रेखा मानी जाती है और ये जो मान्य मानक रेखा है, इस मानक रेखा का मान साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट होता है। ये मान कैसे आया हम आपको समझा देंगे। साढ़े बयासी, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट भारत की मानक रेखा है जो इलाहाबाद के समीप नैनी मिर्जापुर के साथ साथ भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। अगर हम इन पांच राज्यों की चर्चा करें आपसे, ये पांच राज्य कौन से हैं? तो ये पांच राज्य आपके हो जाते हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो एक तो हो गया आपका उत्तर प्रदेश, एक यहां पर हो गया मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, ये थोड़ा सा उड़ीसा और यहां पर कौन सा आंध्र प्रदेश। क्या आप डायग्राम और यहां पर लिखी हुई बातों को देखकर बता सकते हैं कि वह कौन सा राज्य है जिससे भारत की मानक रेखा यानी साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट रेखा और कर्क रेखा दोनों गुजरती है? तो आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ राज्य से भारत की मानक रेखा यानी साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट भी गुजरती है और छत्तीसगढ़ से भारत की कौन सी रेखा, कौन सी रेखा गुजरती है? यहां से कर्क रेखा भी गुजरती है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि मकर रेखा और भारत की मानक रेखा एक दूसरे को किस राज्य में काटती हैं, किस राज्य में विभाजित करती हैं, तो आप राज्य का नाम बताएंगे छत्तीसगढ़। राज्य का नाम क्या बताएंगे? राज्य का नाम बता देंगे हम छत्तीसगढ़, ठीक ना। राज्य का नाम क्या बताएंगे? राज्य का नाम छत्तीसगढ़ बताएंगे। चलिए अगला देखते हैं, इसको हम ऐसा ही बना रहने देते हैं। ये जो भारत की मानक रेखा है, ये मानक रेखा आई कैसे, अगर हम इसकी चर्चा करते हैं, इंटरव्यू में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो देखिएगा, हम एक शब्द यूज कर रहे हैं मानक रेखा या माध्य रेखा। मानक रेखा या कौन सी रेखा? मानक रेखा या माध्य रेखा। और मानक रेखा या माध्य रेखा भारत की कितनी है? तो ये मानक रेखा या माध्य रेखा भारत की साढ़े बयासी डिग्री है। चूंकि हम उत्तरी गोलार्ध, सॉरी पूर्वी गोलार्ध में है, पूरब और पश्चिम में, तो हमने यहां पर लगा दिया ईस्ट। अगर मैं आपसे पूछूं, यहां पर माध्य लिखा आठ और दस का माध्य कितना होगा? आठ और दस के मध्य में कौन सी संख्या आएगी? तो आपने कहा सर नौ। ये तो बहुत सिंपल है, आपने ऐसे बता दिया। अगर तरीका पूछा जाए तो जिसके भी जिन रेखाओं के मध्य का मध्य पूछा जाएगा, आप क्या करिएगा, उनको जोड़ दीजिएगा, उनको जोड़ दीजिएगा और उनमें दो से डिवाइड कर दीजिएगा, दो से भाग दे दीजिएगा। तो अगर दस और आठ को जोड़ा जाए तो दस और आठ अठारह हो जाता है, और अठारह में अगर हम दो से भाग देते हैं तो दो से भाग देने पर कितनी संख्या निकल के आएगी आपकी नौ। ऐसे ही मैं अगर आपसे पूछूं कि ग्यारह और तेरह का मध्य कितना, तो आप सीधा कहेंगे सर बारह। इन दोनों को जोड़ दीजिएगा, ग्यारह और तेरह को जोड़ेंगे तो चौबीस, और चौबीस में दो का भाग देंगे तो कितनी संख्या, तो संख्या आ जाएगी बारह आपकी, ठीक ना। संख्या कितनी आ जाएगी, संख्या आ जाएगी बारह। वैसे ही भारत की दो देशांतर रेखाएं हैं, एक पूरब से गुजरती, एक पश्चिम से। अड़सठ डिग्री 97 डिग्री, हम मिनट नहीं लिख रहे हैं, सीधा सीधा हमने डिग्री में लिखा अड़सठ डिग्री संतानवे डिग्री, इनके माध्य पूछा जाए इनका माध्य कितना है, तो हम दोनों को जोड़ देंगे। तो हम दोनों को क्या कर देंगे, हम दोनों को जोड़ देंगे। चलिए जोड़ लीजिएगा। अगर हम बात करें 68 और 97 की, अगर इसको जोड़ेंगे तो 8 और 7 15 और 9 6 1 15 और 1 16, एक सौ पैंसठ। और अगर हम इस 165 में 2 से भाग दे देते हैं तो 8 बार 16 निकल के आया, 5 बचा, 2 बार दिया, 2 दूनी 4 आया, 1। अब 1 में भाग नहीं जाएगा, हमने पॉइंट लगाया, यहाँ पर 10 हो गया, 2 का 10 में भाग कितनी बार जाएगा, बयासी दशमलव पांच। क्या बयासी दशमलव पांच को हम साढ़े बयासी डिग्री नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है कि जो भारत की मानक रेखा है, जो भारत की मानक रेखा है साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट, ये संतानवे डिग्री और अड़सठ डिग्री का माध्य है, यानी इन दोनों के बीच की रेखा है, उसी को नाम दे दिया गया भारत की मानक रेखा। क्या नाम दे दिया? भारत की मानक रेखा। और इसी मानक रेखा के आधार पर हम क्या करते हैं, हम समय की गणना कर लेते हैं। किसकी गणना कर लेते हैं? हम समय की गणना करते हैं, ठीक ना। समय की गणना कर लेंगे। एक डिग्री घूमने में पृथ्वी को, मैंने कल बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर एक डिग्री घूमने में कितना समय लगाती है, तो पृथ्वी अपने अक्ष पर, सॉरी, हमने आपको बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पर एक डिग्री घूमने में कितना डिग्री घूमने में, एक डिग्री घूमने में लगभग चार मिनट का समय लेती है। और अगर एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय ली तो साढ़े बयासी डिग्री घूमने में कितना समय लगी, तो साढ़े बयासी डिग्री घूमने में समय कितना लेगी, तो आप बता दीजिएगा, ये पूरा पूरा आपका साढ़े पांच घंटे निकल के आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम समय की गणना कर लेंगे। अक्षांश देशांतर रेखाओं में हम आपको इसको पढ़ाएंगे। चलिए इतनी बात हो गई कि भारत का अक्षांश कहाँ, भारत का अक्षांशीय विस्तार कहां से कहां तक है, देशांतर कहां से कौन सी रेखाएं क्षैतिज और कौन सी रेखाएं लंबवत काटती हैं, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगर मैं कहूं आपसे क्षेत्रफल की बात, तो भारत का क्षेत्रफल कितना है, ये आमतौर पर सभी जानते हैं कि भारत का क्षेत्रफल बत्तीस दशमलव आठ। अगर हम भारत के एरिया की बात करते हैं तो एरिया भारत का बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर ये भारत का क्षेत्रफल है। अगर हम परसेंटेज में बात करते हैं ओवरऑल विश्व के, तो विश्व के प्रतिशत का कितने, विश्व के भाग का कितने प्रतिशत है, तो पूरे विश्व का यह दो दशमलव चार प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? दो दशमलव चार प्रतिशत है, ठीक ना। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का अगर विश्व में स्थान तो सातवां स्थान है, यानी भारत से बड़े बड़े छह देश और हैं। तो अगर हम सबसे बड़े देश की बात करते हैं तो सबसे बड़ा देश हमारा हो जाता है रूस।
क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा रूस, ठीक ना, रूस। रूस के बाद दूसरा कौन सा हो जाता है? तो रूस के बाद कनाडा, कनाडा के बाद चीन, चीन के बाद हमारा यूएसए चौथे नंबर पर, यूएसए के बाद अगर बात करते हैं हम तो यूएसए के बाद पाँचवें नंबर पर ब्राजील, और ब्राजील के बाद अगर बात करते हैं हम तो ब्राजील के बाद हमारा कौन सा हो जाता है? ब्राजील के बाद हमारा ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया के बाद हम कहाँ चले जाएंगे? तो एक दो तीन चार पाँच छह और सातवें नंबर पर हमारा देश भारत। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में सातवां स्थान है, पूछ लिया जाता है कई बार, आईएएस के एग्जाम में भी पूछा गया, लेकिन एक ही, ये एक ही अकेला क्वेश्चन नहीं था, उसने इस क्वेश्चन में तीन चार, एक क्वेश्चन में उसने तीन चार पॉइंट डाले हुए थे और पूछा था निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, उसमें पांच पूछा गया था। जैसे कि हमने आपको कल भी बताया था, आज फिर से बता देते हैं। हम, हमारी स्ट्रेटजी ये है कि हम पहले एक चैप्टर को फिनिश करेंगे और उस एक चैप्टर को फिनिश करने के बाद लोक सेवा आयोग या राज्य लोक सेवा आयोग या केंद्रीय यानी संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उस टॉपिक से संबंधित उन प्रश्नों को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ वो पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा देंगे। साथ ही साथ आपको एक स्टडी मटेरियल भी दिया जाएगा जो कि आपका वन लाइनर होगा, एक वन लाइनर दिया जाएगा और एक आपको डिस्क्रिप्टिव दिया जाएगा, आप दोनों को पढ़िएगा। वन लाइनर आपके अभ्यास प्रिंट के लिए है, आंसर को बंद कर लीजिएगा, क्वेश्चन पढ़िए और देखिएगा आंसरों के जो क्वेश्चन है उनके आप आंसर दे पाते हैं या नहीं दे पाते हैं। इस प्रकार से हमारी तैयारी का एक स्टैंडर्ड रहेगा, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं इसके हम। <clears throat> अब हम अगर बात करें तो वर्तमान में भारत में 28 राज्य है और 9 केंद्र शासित राज्य हैं। तो अगर हम केंद्र शासित राज्यों की बात करें तो लद्दाख, लद्दाख केंद्र शासित राज्य, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य, साथ ही साथ भारत के सबसे उत्तरी दिशा में है। तो सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य, सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य क्या है? सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य है, ठीक ना, सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य है, साथ ही साथ क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा। दूसरा यहीं पर है जम्मू कश्मीर, दूसरा हमारा कौन सा हो गया? तो दूसरा हो गया हमारा जम्मू कश्मीर। तीसरे की बात करें तो ये रहा आपका, यहां पर ये रहा चंडीगढ़, चंडीगढ़ जो कि पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी है चंडीगढ़। चौथे नंबर पे बात करते हैं तो नई दिल्ली जो कि हमारी राष्ट्रीय राजधानी है, नई दिल्ली, ठीक ना। पांचवें नंबर की अगर बात करते हैं तो ये रहा गुजरात में, जिसका नाम है दमन एवं द्वीप, ठीक ना। ए दमन एवं द्वीप केंद्र शासित राज्य तो है, दमन एवं द्वीप केंद्र शासित राज्य तो है, कई बार पूछ लिया जाता है इसकी सिचुएशन कहां पर है, तो ये गुजरात में है। आप साफ साफ देख सकते हैं लिखा है दमन एवं द्वीप ए गुजरात में है, ठीक ना। उसके बाद दादर एवं नागर हवेली, छठे नंबर पर दादर एवं नागर हवेली, दादर एवं नागर हवेली एक हमारा केंद्र शासित राज्य ये रहा, और एक केंद्र शासित राज्य गुजरात एवं महाराष्ट्र की सीमा पर है। गुजरात एवं महाराष्ट्र की सीमा पर, गुजरात एवं कहां पर? महाराष्ट्र की सीमा पर है। उसके बाद सातवां केंद्र शासित राज्य हमारा अरब सागर में है, और अरब सागर में है जो इसका नाम लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप, लक्षद्वीप का निर्माण प्रवाल भित्तियों के द्वारा हुआ है, इसलिए इसको मूंगा द्वीप भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मूंगा द्वीप। तो हम प्रवाल भित्ति पढ़ाएंगे आपको। प्रवाल भित्ति विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कहां पर है, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैंने पेड बैच में जो भी एनवायरनमेंट पढ़े हैं हमसे, उनको हम सब पढ़ाए हैं, ठीक ना। प्रवाल भित्ति विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है और कहां पर है। आठवें नंबर की अगर बात करें तो आठवां केंद्र शासित राज्य हमारा यहाँ पर है, बंगाल की खाड़ी में, और इसका नाम है अंडमान निकोबार, ठीक ना। आठवां हमारा कौन सा है? तो आठवां हमारा जो केंद्र शासित राज्य है उसका नाम अंडमान निकोबार है। कौन सा है? अंडमान निकोबार। अगर हम नौवें केंद्र शासित राज्य की बात करते हैं तो नौवें नंबर का जो हमारा केंद्र शासित राज्य है इसका नाम है पुदुचेरी। क्या नाम है? पुदुचेरी केंद्र शासित राज्य। लेकिन ये पुदुचेरी, पुदुचेरी अगर केंद्र शासित राज्य की बात करते हैं तो ये पुदुचेरी केंद्र शासित राज्य के अंतर्गत कुल चार जिले शामिल हैं। इसमें कितने जिले हैं? तो इसमें जिलों की संख्या चार, और ये जो चार जिले हैं ये भिन्न भिन्न या विभिन्न के राज्यों में स्थित हैं। कहाँ है तो आइए देख लेते हैं। एक मैं आपके लिए डायग्राम टाइप का बना रहा हूं, इसको समझिएगा। हम ऐसा लिखेंगे पुदुचेरी, और पुदुचेरी में चार जिले हैं, और ये जो चार जिले हैं वो अलग-अलग तीन राज्यों में हैं। तो पहला जिला जो है उसको बाद में लिखेंगे कहां पर, केरल राज्य में इसका एक जिला है और इस जिले का नाम है माहे जिला। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला भी है माहे जिला। ये रहा केरल में, ये रहा केरल, और केरल में यहाँ पर रहा, ये रहा माहे, माहे लिखा है पुदुचेरी। उसके बाद एक आंध्र प्रदेश में है, और आंध्र प्रदेश में जो है उसका नाम है यनम। आंध्र प्रदेश में केंद्र शासित राज्य पांडिचेरी का एक जिला है आंध्र प्रदेश में, और इसका जो नाम है वो है यनम। और दो इसके जिले तमिलनाडु राज्य में है। दो जिले इसके कहां पर हैं? तो इसके दो जिले तमिलनाडु राज्य में हैं। अगर हम तमिलनाडु राज्य की बात करते हैं तो तमिलनाडु में एक रहा पुडुचेरी और एक रहा कराईकल। तो तमिलनाडु में दो जिले हैं यहाँ पर, एक का नाम है पुदु या पांडिचेरी, एक जिले का नाम है पांडिचेरी और दूसरे का नाम क्या है? तो दूसरे का नाम है हमारा कराई, कराईकल। एक का नाम पांडिचेरी और दूसरे का नाम क्या है? तो दूसरे का नाम है कराईकल। तो ये चार जिले हैं पुदुचेरी केंद्र शासित राज्य के, और ये चार जिले भिन्न भिन्न तीन राज्यों में स्थित है, भिन्न भिन्न तीन राज्यों में ये स्थित है। बोलिएगा यहाँ तक कोई समस्या हो तो मैंने आज और आपको 30-35 मिनट का एक लेक्चर दिया, इसी प्रकार से आपको लेक्चर मिलते रहेंगे। पूरा का पूरा कोर्स आपको कंप्लीट कराया जाएगा। अभी कुछ टीचर आपसे जुड़ गए हैं, कुछ टीचर और हैं, जैसे ravi sir हैं। ravi sir अभी घर पर है, उनके यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी थी, वो भी आ जाएंगे दो तारीख से, वो भी आपके साथ जुड़ जाएंगे। करंट अफेयर्स और सर आपको रीजनिंग पढ़ाएंगे, धुरंधर माने जाते हैं सर रीजनिंग के, ठीक ना। दूसरी बात, पूरा का पूरा कोर्स आपको कराया जाएगा, साथ ही साथ प्रैक्टिस भी मिलेगी आपको, सब कुछ जैसा हम करते आए हैं वैसा ही आपके साथ करेंगे। आपके साथ किसी भी प्रकार कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, ईमानदारी से आपको आपके लक्ष्य की प्राप्ति कराई जाएगी, ठीक ना। रही फीस की बात, आप लोग पूछते रहते हैं सर फीस कितनी है, तो स्क्रॉलिंग में जो नंबर चल रहा है उस नंबर पर आप मैसेज कीजिएगा, व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा, तो वहां पर एडमिशन लेने की पूरी की पूरी प्रक्रिया आपको समझा दी जाएगी, ठीक है मित्रों। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को आज विराम देता हूं। इसके आगे हम आपसे कल मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।